Donné l'argent, il m'a dit viens mon c'est ça. Un, deux, trois, c'est qui disent qui arrive. Il n'est pas sous, il n'est
वो लगी थी लगा था समझे नहीं जो होने।
ओके सो गाइज अभी आप लोग जिस वाली वीडियो को प्रीव्यू पे देख रहे हो गाइज अभी के टाइम पे कुछ इस टाइप की जो लिरिक फोटो एनिमेशन वाली जो वीडियो है ना इंस्टाग्राम के अंदर बहुत ही ज़्यादा वायरल हो रही है। तो गाइज अगर आप भी कुछ इस टाइप की वीडियो को एडिट करना सीखना चाहते हो तो इस वाली वीडियो को आप लोग शुरू से लेके पूरा लास्ट तक देखना। इस वीडियो के अंदर गाइज मैं आपको कंप्लीट बताऊंगा कि आखिर कैसे आप लोग कुछ इस टाइप की सेम टू सेम वीडियो को कैसे एडिट कर सकते हो, वो भी काफी कम टाइम में। तो वीडियो में एंड तक जरूर से बने रहना। वीडियो वैसे बहुत ही ज़्यादा सिंपल होने वाली है, तो बस आप लोग लास्ट तक बने रहना, बहुत ही ईजिली सीख जाओगे इस वीडियो को एडिट करना। तो चलिए अब हम चलते हैं अपने फ़ोन की स्क्रीन पर और बिना किसी देरी के अपने वीडियो एडिटिंग को सीखते हैं। ऑल राइट गाइस, तो यहाँ पर जैसा कि देख सकते हो मैं आ चुका हूँ अपने फ़ोन की स्क्रीन पर और आज की वीडियो जो है गाइस वो हम capcut के अंदर एडिट करने वाले हैं। तो यहाँ पर गाइस आपको आज capcut एप्लीकेशन को ओपन कर लेना होगा और जब भी आप लोग capcut एप्लीकेशन का इस्तेमाल करते हो तो यहाँ पर आप लोग वीपीएन लाजमी से कनेक्ट कर लेना। जैसे ही हमारा वीपीएन यहाँ पर कलेक्ट हो जाता है तो अभी सिंपल से आपको यहाँ पर न्यू प्रोजेक्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा एंड यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, फोटो का और वीडियो का, ठीक है। तो फोटो वाले ऑप्शन पर आना और इस वाली वीडियो को एडिट करने के लिए गाइज अगर आप इस वाले सॉन्ग पर वीडियो बना रहे हो ना तो इस वाली वीडियो को एडिट करने के लिए ना यहाँ पर टोटल आपको सात फोटो की ज़रूरत पड़ने वाली है, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ इस टाइप की जो फोटो मैं यहाँ पर ऐड कर रहा हूँ, देख सकते हो कपल्स वाली। तो ये सारी फोटोज़ गाइज आपको कहाँ पर मिलेंगे, आपको मिलेंगे पिंटरेस्ट एप्लीकेशन के अंदर, ठीक है। तो पिंटरेस्ट एप्लीकेशन जो है वो आपको प्ले स्टोर पर मिल जाएगा, उसको डाउनलोड करके सिंपली से उसके अंदर जाना और कपल्स फोटोज़ सर्च करना, बहुत सारे आपको फोटोज़ मिल जाएंगे। फोटो सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको क्रिएट वीडियो पे क्लिक कर देना होगा। एंड जैसे गाइज आप लोग इतना कर लेते हो तो अभी सिंपल से गाइज आपको ये चेक करना है कि आपके जो फोटो हैं वो फुल स्क्रीन पर हैं या नहीं। तो जैसे कि मेरे सारे फोटो फुल स्क्रीन पे हैं, बस ये जो लास्ट वाला फोटो, ये ये वाला लास्ट का सेकंड वाला और जो लास्ट वाला फोटो है ये हमारे फुल स्क्रीन पे नहीं है। तो इस पर मैं क्लिक करूँगा, दोनों फिंगर्स की मदद से थोड़ा सा जूम कर दूंगा और लास्ट वाला भी मैं जूम कर दूंगा, तो ये दोनों फोटो हमारे फुल स्क्रीन पे हो जाएंगे, ठीक है। सो जैसे इतना हो जाता है अब आपको स्टार्टिंग में आ जाना है। और गाइज अगर आप इस वाले सॉन्ग पर वीडियो बना रहे हो ना तो यहाँ पर मैं आपको ड्यूरेशन बता रहा हूँ फोटो का, उन ड्यूरेशन को कहीं पर आप लोग नोट करके रख लेना, because जब भी आप बाद में वीडियो एडिट करोगे तो उन ड्यूरेशन के हिसाब से आपको सारे फोटोज़ को सेट करना होगा, ठीक है। तो जैसे कि फर्स्ट फोटो जो है इसका जो ड्यूरेशन रहेगा, ड्यूरेशन आपको कहाँ पर देखना है ये भी काफ़ी सारे लोगों को नहीं पता होता कि ड्यूरेशन हमको कहाँ पर देखने को मिलेगा। तो भाई फोटो के लेयर में ही देखो, यहाँ पर आपको मिलेगा तीन सेकेंड लिखा हुआ होगा, ठीक है। तो तीन सेकेंड लिखा हुआ, बाहर से अगर नॉइज़ आ रही होगी तो इग्नोर करना, because गाड़ियाँ चल रही हैं बहुत ज़्यादा, ठीक है। तो चलो उधर इग्नोर करो, इधर ध्यान दो आप लोग। तो यहाँ पर जो फर्स्ट फोटो है यहाँ पर देखो तीन सेकंड दिखा होगा और सेकंड फोटो में भी जाओगे तो थ्री सेकंड दिखा होगा, मतलब सारे फोटो आपके तीन सेकंड में होंगे, ठीक है। फोटो लेयर में ही आपको छोटा सा दिख जाएगा। सिंपल से इस पर क्लिक करना, यहाँ पर देखो ध्यान दोगे तो छोटा सा दिखेगा, ठीक है, आपको राइट थ्री सेकंड में। तो इस फर्स्ट फोटो का जो ड्यूरेशन है गाइज आपको रखना है फाइव पॉइंट परसेंट, ठीक है। तो इसको हम बढ़ा के 5.2% करेंगे, तो कुछ इस टाइप से हम बढ़ाएंगे और 5.2% फर्स्ट फोटो का ड्यूरेशन रखेंगे। सेकंड फोटो का जो ड्यूरेशन है इसको हम रखेंगे 3.3% रखेंगे, ठीक है, 3.3%, तो कुछ इस टाइप से रख दूंगा। थर्ड फोटो का भी जो ड्यूरेशन है इसको भी हम रखेंगे 3.3%। एंड जो फोर्थ फोटो है गाइज इसको हम रखेंगे राइट 4 सेकेंड, तो राइट 4 0 कर देते हैं हम इसको कुछ इस टाइप से, यहाँ पर देख सकते हो। अब जो इसके आगे वाला फोटो है इसको हम रखेंगे राइट 6 सेकंड में, ठीक है। तो राइट 6 सेकंड में हम इसको कर देते हैं, बढ़ा देते हैं कुछ इस टाइप से। एंड राइट 6 सेकंड यहाँ पे ये यहाँ तक है, ठीक है, कुछ इस टाइप से ये यहाँ तक, ठीक है। एंड इसके आगे वाला जो फोटो है ये रहेगा हमारा 3.2 सेकंड, तो 3.2 सेकंड। एंड जो लास्ट वाला फोटो बच जाता है ये राइट 3 सेकंड में रहेगा, इसको आपको नहीं छेड़ना है, ठीक है। सो जैसे ही गाइज आपका इतना कंप्लीट हो जाता है, अभी आपको बीच वाले पे क्लिक करके स्टार्टिंग में आ जाना है, इस एरो पे क्लिक करना है। अब गाइज यहाँ पर आप लोगों को ऐड करना होगा अपना म्यूजिक, ठीक है। तो म्यूजिक कैसे ऐड करना है, अगर आप कोई का, अ, मतलब अगर आप अलग से कोई म्यूजिक डाउनलोड करके रखे हो तो यहाँ पर ऑडियो पर जाके आप अपना म्यूजिक ऐड कर सकते हो। लेकिन गाइज अगर आप मेरी तरह किसी वीडियो से ऑडियो लेना चाह रहे हो ना, तो सिंपल से ऐड ऑडियो पर क्लिक करना, यहाँ पर मिलेगा एक्सट्रैक्टेड का एक ऑप्शन, इस पर क्लिक करना और यहाँ से आप उस वीडियो को सिलेक्ट कर लेना जिसका आप ऑडियो लेना चाहते हो। तो मैंने यहाँ पर उस वीडियो को सिलेक्ट कर लिया है और यहाँ पर मैं एक्सट्रैक्ट ऑडियो पे क्लिक करूँगा तो उस वीडियो का जो ऑडियो है वो एक्सट्रैक्ट होकर यहाँ पर आ जाएगा, जैसे कि देख सकते हो, ठीक है। थोड़ा सा ये हम इसको बढ़ा लेते हैं थोड़ा सा, ठीक है, कुछ इस टाइप से। अब जाए जैसे गाइज इतना हो जाता है, अब आपको क्या करना है, अब आपको ना अपने फ़ोटो में एक इफेक्ट ऐड करना है। जैसे जैसे आपका फ़ोटो चेंज होगा ना तो एक इफेक्ट के थ्रू होगा। कैसे होगा चलो अभी मैं आपको दिखा देता हूँ, उस इफेक्ट का नाम भी मैं आपको बता दूंगा। तो स्टार्टिंग में आ जाना है, अभी आपको दोनों फिंगर्स की मदद से थोड़ा सा ना फोटोज़ को थोड़ा सा पास करना है, ठीक है, नज़दीक कर लेना है। अभी आपको सारे फोटो के एंडिंग में यहाँ पर बॉक्स का एक आइकन दिख रहा होगा व्हाइट कलर का, तो किसी भी एक बॉक्स वाले आइकन पे क्लिक कर देना। एंड जैसे गाइज आप लोग इतना करते हो तो आपके सामने देख सकते हो यहाँ पर इफेक्ट जो है वो लोडिंग होना स्टार्ट हो जाएगा। एंड मेक श्योर गाइज जब भी यहाँ पर आप लोग वीपीएन, वीपीएन नहीं सॉरी, जब भी आप लोग capcut एप्लीकेशन का इस्तेमाल करते हो ना तो भाई वीपीएन ज़रूर से कनेक्ट किया करो यार। अगर आप लोग वीपीएन कनेक्ट नहीं करोगे ना तो आप लोगों का जो capcut एप्लीकेशन है वो आपका नेटवर्क प्रॉब्लम बताएगा, ठीक है। तो फिर काफ़ी सारे लोग मेरे को कॉमेंट करते हैं, चलो कोई बात नहीं, इतना हो चुका है जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो। तो अभी आपको उस इफेक्ट को ऐड करने के लिए उसका नाम भी यहाँ पर मैं आपको बता दूंगा। तो सबसे पहले यहाँ पर थोड़ा सा आगे आओगे, कैटेगरी, यहाँ पर बहुत सारे आपको कैटेगरी का ऑप्शन मिल जाएंगे। थोड़ा सा आगे आओगे तो यहाँ पर मिलेगा आपको लाइट इफेक्ट, इस पर क्लिक करना है। करने के बाद थोड़ा आगे आना है आपको, ठीक है। आगे जैसे ही आओगे यहाँ पर गाइज आपको एक इफेक्ट मिलेगा जिसका नाम है, थोड़ा और आगे आना, यहाँ पर है उसका नाम ग्लो ब्रस्ट करके, ठीक है। यहाँ पर देखो स्क्रीनशॉट ले सकते हो अगर आप चाहो तो वीडियो को पोस्ट करके। तो यहाँ पर ग्लो ब्रस्ट नाम से है, तो इस पर मैं क्लिक करूँगा और इसका जो ड्यूरेशन है वो मैं रखूँगा 1.0 सेकेंड। इतना करने के बाद सबसे नीचे कॉर्नर पे देखो अप्लाई टू ऑल का ऑप्शन मिलेगा, इस पर एक बार क्लिक कर देना तो ये आपके सारे फोटो के देख सकते हो एंडिंग में ये अप्लाई हो जाएगा। तो अभी अगर मैं प्ले करके दिखाऊं तो देखो जैसे जैसे आपका फोटो चेंज होगा ना कुछ ऐसा देखने को मिलेगा यहाँ पर, ये देख सकते हो, ठीक है।
सो जैसे इतना हो जाता है, अब आपको क्या करना है कि अब आपको अपने फ़ोटो में एनिमेशन ऐड करना है। तो एनिमेशन कैसे ऐड करना है, इसके लिए गाइज आपको फर्स्ट फोटो के पे क्लिक करना होगा। सबसे नीचे एनिमेशन का एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, इस पर क्लिक करना है। एंड जैसे गाइज आप लोग इस पर क्लिक करते हो तो आपके सामने तीन ऑप्शन मिलेंगे, इन आउट कॉम्बो। तो आपको कॉम्बो वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, ठीक है। जैसे गाइज यहाँ पर आप लोग कॉम्बो वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हो तो आपको थोड़ा सा आगे आना है। यहाँ पर आपको सबको सब हर किसी को मतलब स्टार्टिंग में ही मिल जाएगा जूम वन का एक एनिमेशन। तो फर्स्ट फोटो पे जूम वन वाला एनिमेशन डालना, थोड़ा सा आगे आना, सेकंड फोटो पे क्लिक करना, इसमें भी आपको जूम वन वाला एनिमेशन ऐड करना है। एंड थर्ड फोटो पे चलना, इस पे भी आपको जूम वन, मतलब फिलहाल सारी फोटो में आपको जूम वन वाला जो एनिमेशन है वो यहाँ पर ऐड करना होगा। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो मैं कर रहा हूँ, सेम इसी तरीके से आपको भी कर लेना है, ठीक है। सो जैसे इतना हो जाता है, अभी आपको राइट वाले ऑप्शन से ओके कर देना है। इतना करने के बाद देखो हमारा कुछ इस तरीके से एनिमेशन हमारे फोटो पे लग जाएगा। अगर मैं प्ले करके दिखाऊँ तो यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से जैसे एनिमेशन इफेक्ट कंप्लीट हो जाता है, अब हमारा मेन आता है लिरिक्स। लिरिक्स में कौन सा एनिमेशन यूज़ करना है, कौन सा फॉन्ट यूज़ करना है, वो सारी चीज़ें यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ। तो अभी आप लोग ना ध्यान से और सीरियस होकर देखना, ठीक है। सो जैसे ही अभी आपको लिरिक्स लिखना का काम आएगा तो इसके लिए आप स्टार्टिंग वाले फोटो में आ जाना। अभी आपको इस एरो पे एक बार क्लिक करना है, सबसे नीचे टेक्स्ट वाला एक ऑप्शन दिखेगा थर्ड नंबर पे, इस पर क्लिक करना, ऐड, ऐड टेक्स्ट पर चले जाना। अभी आपको यहाँ पर जो भी आपका लिरिक्स है, ठीक है, तो वो आपको अपना टैप कर देना होगा, ठीक है। तो जो भी मैं यहाँ पर मेरा लिरिक्स है वो मैं यहाँ पर अपना टैप कर देता हूँ। टैप करने के बाद फॉन्ट वाले ऑप्शन पे आएंगे, ऐड फॉन्ट पर जाएंगे और यहाँ पर जो फॉन्ट यूज़ कर रहा हूँ इसका नाम है अमेरिकन कैप्टन, ठीक है। तो ये वाला फॉन्ट मैं आपको टेलीग्राम पर अपने प्रोवाइड कर दूंगा, तो वहाँ से जाके आप लोग इजीली से डाउनलोड करके यहाँ पर प्लस वाले आइकन पे क्लिक करके आप अपने फाइल के अंदर से इस फॉन्ट को ऐड कर सकते हो यहाँ पर, ठीक है। मेरी तरह मैंने भी इसी तरीके से किया था। सो इस पर आपको सेलेक्ट करना है। अभी आपको स्टाइल वाले ऑप्शन पर आके शैडो पे आ जाना है। यहाँ पे शैडो पे आने के बाद ब्लैक कलर शैडो क्लिक कर देना, ओके करना, साइड से पकड़ के ना इसको जूम करना कुछ इस टाइप से। और यहाँ पे जहाँ पे भी इधर उधर जिधर लेफ्ट राइट दाएं बाएं बीच में जहाँ पे भी सेट करना चाहते हो वहाँ पे कर सकते हो। मैं इसको यहाँ पे सेट कर दे रहा हूँ, मेरे को सही लग रहा है। इसकी जो लेंथ है हम क्या करेंगे, फर्स्ट फोटो के स्टार्टिंग तक रख बोले थे एंड तक रखेंगे, ठीक है। सो इतना करने के बाद अब हमको इसमें एनिमेशन डालना है, तो थोड़ा आगे आते हैं। यहाँ पर मिल जाएगा आपको एक एनिमेशन का ऑप्शन, एनिमेशन पे आना और यहाँ पर जो एनिमेशन आप लोगों ने प्रीव्यू पे देखा था ना, वो एनिमेशन का क्या नाम है यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ। तो एनिमेशन पे आने के बाद थोड़ा सा नीचे जाना, यहाँ पर गाइज आपको मिलेगा एक एनिमेशन का नाम है जिसका नाम है फ्लिकर। तो यहाँ पर आपको थोड़ा नीचे जाओगे तो मिलेगा, देख सकते हो फ्लिकर, इस पर क्लिक करना। अब इसका जो ड्यूरेशन है आपको रखना होगा zero point one point zero second, sorry one point zero second रखना होगा एंड इसको ओके कर देना होगा, ठीक है। तो देखो कुछ इस टाइप से एनिमेशन आपका बन जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से अभी आपको क्या करना हो, यहाँ से म्यूजिक को प्ले करना है और सुनना है कि कहाँ से आपका सेकंड लाइन बोलता है। तो जो मेरा लिरिक्स है वो है वो भी हंसने लगी थी, ठीक है। तो वो भी हंसने, ये हमारा दूसरे फॉन्ट में हो जाएगा और जो लगी थी जो है वो अलग फॉन्ट में और अलग कलर में होगा हमारा, ठीक है। तो उसको लिखने के लिए बहुत ही सिंपल है, इस पर क्लिक करना और सबसे पहले ना इसका एक डुप्लीकेट लोगे तो इसका एक डुप्लीकेट नीचे आ जाएगा। अभी आपका यहाँ तक से स्टार्ट होता है सेकंड लाइन, तो यहाँ तक हम इसको खींच देंगे या फिर ट्रिम कर सकते हो आप लोग।
अभी आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे स्टाइल पे जाना है। स्टाइल पे जाने के बाद इसको आप पूरा कट कर देना, ठीक है। और जो आपका आगे का लिरिक्स है, ठीक है, वो लिख देना, ठीक है। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ। और यहाँ पर जो फॉन्ट का यूज़ करेंगे इसका नाम है जस्ट राइट डेमो, तो ये भी फॉन्ट आपको टेलीग्राम पर मिलेगा। इसको यहाँ पर नीचे सेट करना आप लोग, ठीक है, कुछ इस टाइप से। नीचे सेट करने के बाद स्टाइल पे आके इसका जो कलर है ना, यहाँ पे मैं येलो रख देता हूँ। आप लोग जो मर्जी चाहे वो कलर रख सकते हो, मैं ज़रूरी नहीं है जो मैं कलर रख रहा हूँ वो आप भी रखो, तो आप अपने हिसाब से देख लेना। अभी मैं इसको ओके कर दूंगा। तो देखो अगर मैं प्ले करके दिखाऊं तो देखो कुछ ऐसा आपको देखने को मिलेगा लिरिक्स में एनिमेशन, ठीक है, ये देख सकते हो कुछ इस टाइप से। अब आपको आगे भी लिरिक्स लिखना है अपना, तो इस पर क्लिक करना है और थोड़ा आगे आके क्या करना है, आपको यहाँ पर मिलेगा एक कॉपी का ऑप्शन, यहाँ पर देख सकते हो डुप्लीकेट का, सॉरी, तो डुप्लीकेट कॉपी वही समझ लो भाई। तो डुप्लीकेट पे क्लिक करना और यहाँ पे इसको, इसको पकड़ के ना यहाँ पर लेके आ जाना, ठीक है। अभी इस पर क्लिक करके इसको आपको सेकंड फोटो के एंड तक रखना होगा। अभी सिंपल से आपको स्टाइल पे जाना है, इस पर क्लिक करके आपका जो आगे का लिरिक्स है, ठीक है, आगे का जो लिरिक्स है वो आपको टैप कर देना होगा। तो यहाँ पर आगे का भी जो लिरिक्स है वो मैं टैप कर देता हूँ, ठीक है, कुछ इस टाइप से। अब इसको यहाँ पर मैं रख देता हूँ। आप अलग-अलग डायरेक्शन में रखना अपना लिरिक्स, एक ही जगह मत रखना, ज़्यादा बढ़िया नहीं लगेगा, ठीक है। सो इतना करने के बाद देखो यहाँ पर भी हमने कर दिया। अब हम यहाँ से म्यूजिक सबसे पहले तो इसको हम कॉपी कर लेते हैं, इसका भी एक डुप्लीकेट ले लेते हैं और इसको सबसे पहले इधर रखते हैं और यहाँ से म्यूजिक को प्ले करके सुनते हैं। तो यहाँ से हमारा, हमारा सेकंड लाइन बोलता है, तो इसको हम रखेंगे यहाँ पे और जो लास्ट का पार्ट बचता है इसको ट्रिम कर देना या फिर पकड़ के छोटा कर देना। इस पर क्लिक करना और स्टाइल पे चले जाना। इस पर क्लिक करके आपका जो आगे का जो लिरिक्स है नीचे का लगा था यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, ठीक है, कुछ इस टाइप से ओके कर दूंगा। और इसकी जो इसको मतलब इसको जो है पकड़ के यहाँ पर मैं रख दूंगा, ठीक है। तो देखो यहाँ पर भी हमको कुछ ज़्यादा नहीं करना पड़ा, सिर्फ अपना म्यूज़िक सुनकर लिरिक्स लिखना पड़ा और सेम इसी तरीके से बन गया। एनिमेशन वगैरह आपको बार बार डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। अब सेम तरीके से आगे भी आपको म्यूज़िक को सुनना है, कॉपी कर करके जाना है और स्टाइल पे जाके आपको अपना फॉन्ट सॉरी जो लिरिक्स है वो अपना म्यूज़िक के अकॉर्डिंग लिखते जाना है। इसी तरीके से करते जाना है आपको। तो इसको मैं फटाफट से कर लेता हूँ, उसके बाद मैं यहाँ पर आपको दिखाता हूँ। ओके ऑल राइट गाइज, तो यहाँ पर जैसा कि देख सकते हो मैंने जो है एक एक करके अपना सारा लिरिक्स लिख लिया है एंड यहाँ पर जो वीडियो है बहुत ही तगड़ी एडिट हो चुकी है, जैसा आप लोगों ने प्रीव्यू पे देखा था सेम उसी तरीके से। सो, अभी अगर मैं आपको इस वीडियो को प्ले करके स्टार्टिंग से दिखाऊं तो यहाँ पर आप वीडियो देखना बहुत ही तगड़ी बन चुकी है, देख सकते हो। तो इसी तरीके से गाइज आप लोग कुछ इस टाइप की लिरिक वीडियो को एडिट कर सकते हो। बहुत ही सिंपल है इस वीडियो को एडिट करना।